उश्मा गतिकी का द्विती नियम एंट्रॉपी परिवर्तन से संबंधित है। उश्मा गतिकी के नियम है उसके अलग-अलग स्टेटमेंट दिये गए हैं समय समय पर वैज्ञानिकों के द्वारा। इसे अलग-अलग स्टेटमेंट के फॉर्म में पढ़ सकते हैं कि जब भी हम देखते हैं कि किसी भी गर्म वस्तू से उश्मा का प्रवा होता है तो वो अपने आप ठंडे वस्तू की ओर होता रहता है। और यदि ठंडे से गर्म की तरफ होना है तो उसमें बाहिकारी क्या वश्रक्ता होती है। जितने भी प्राकृतिक घटनाएं होती है वो अनुत्क्रमडी होती है और प्राया सभी अनुत्क्रमडी घटनाओं के लिए हमने ये देखा कि एंट्रोपी का मान लगातार बढ़ता जा रहा है। तो ऐसी बहुत सारे स्टेटमेंट्स है तो हम अलग-अलग सभी को देखेंगे। उश्मा गतिकी के द्विती नियम से संबंधित कुछ कथन हम जान लेते हैं। तो सबसे पहला है बिना किसी बाहरी कारे के उश्मा का जो प्रवाह है वो स्वतह ही थंडे पिंड से गर्म पिंडी की ओर प्रवाहित नहीं हो सकती है। दूसरा है कि प्रकृति में होने वाली सभी स्वता प्रवर्तीत जो प्रक्रम होते हैं वे अनुत्क्रमरी होते हैं. तीसरा जो कथन है वह है स्वत्ह प्रवर्तित प्रक्रम में ब्रम्हान की एंट्रोपी लगातार बढ़ती जा रही है अर्थाथ डेल्टा एस कुल बराबर डेल्टा एस तंत्र प्लस डेल्टा एस परिवेश तो यहां पर जो कुल एंट्रोपी परिवर्तन है वह तंत्र की ए उश्मा को पूर्ण रूप से कार्य में बदलना संभव नहीं हैं। तो यहाँ पर उश्मा को बिना किसी नुकसान के पूरी तरह से कार्य में परिवर्तित करना संभव नहीं हैं। तो ये सभी जो कथन हैं वो उश्मा गतिकी के द्विती नियम से संबंधित हैं। अब हम जानेंगे मुक्त उर्जा परिवर्थन. मुक्त उर्जा परिवर्थन को सर्प से पहले J. Williard Gips वेग्ञानिक है. उन्होंने उश्मागतिकी के एक नय पत को इंट्रोड्यूस किया. इसके द्वारा उन्होंने स्वता प्रवर्ति जो प्रक्रम है उसकी दिशा का ज्यान हो सकता है नहीं कोई भी अभिक्रिया संभव है या नहीं तो इन सब चीजों को समझाने के लिए उन्होंने एक नए पत को बताया जिसे कहते हैं मुक्त उर्जा इसे कैपिटल जी से दर्शाय जाता है और मुक्त उर्जा परिवर्तन को डेल्टा जी से दर्शाय जाता है तो मुक्तूर्जा परिवर्तन को हम जब व्यक्त करते हैं तो मुक्तूर्जा परिवर्तन को हम कह सकते हैं अधिक्तम उपयोगी कारे यहने तंत्र को जितनी भी उर्जा दी जा रही है वह तंत्र उस उर्जा को या उस उर्जा की मात्रा को कितना अधिक्तम उपयोगी कारे में खर्च कर सकता है वही उसकी मुक्तूर्जा कहलाती है मुक्तूर्जा की परिभाशा कि स्थेर ताप एवं दाप पर किसी भी तंत्र से प्राप्त उर्जा की वह मात्रा जिसे उपयोगी कारे में लगाया जा सके तो तंत्र की मुक्तूर्जा कहलाती है तो जितनी भी उर्जा है उसको उपयोगी कारिमेदी लगाया जा रहा है तो वही उसकी मुक्तूर्जा या free energy होती है इसको उन्होंने enthalpy और entropy के साथ भी संबंधित किया इसके लिए जो सूत्र दिया G बराबर H minus Ts तो यहाँ G मुक्तूर्जा है H enthalpy S entropy T tapman इसे उन्होंने एक समिकरण का रूप दिया यही समिकरण Gibbs Helmhole समिकरण के रूप में जाना गया तो Gibbs Helmhole समिकरण की व्युत्पत्ती के लिए भी हमें इस सूत्र क्यावशक्ता होगी G बराबर H minus Ts H यहाँ enthalpy है enthalpy पराबर होता है आंतरी कूर्जा एवं जो दावायतनकारी गुडनफल इन्सका योग तो H बराबर U plus PV यदि H का माण यहाँ पर G बराबर H minus Ts में जो H है वहाँ पर रखते हैं तो G बराबर U plus PV minus Ts पूरे समिकरण में यदि हम परिवर्तन करें तो delta G बराबर delta U delta फिर bracket में हमने लिखा PV minus bracket में फिर से लिखेंगे Ts यहां जो bracket में लिखा हुआ है delta PV या delta Ts इसको हम एक बार P को स्थिर रखेंगे B में परिवर्तित करेंगे फिर V को स्थिर रखेंगे P में परिवर्तन करेंगे इसी तरह से यदि Ts में जो delta लगा हुआ है वहां हम देखेंगे T को स्थिर करेंगे और S में परिवर्तन करेंगे य देल्टा जी बराबर डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा वी यहां पर पी स्थिर है डेल्टा वी मतलब वी में परिवर्तन हो रहा है प्लस वी डेल्टा पी यहां पर पी में परिवर्तन हो रहा है माइनस टी डेल्टा एस जहां एस में परिवर्तन हो रहा है माइनस एस पूरे समीकरण में हम देखेंगे कि दाब और ताब को स्थिर कर दिया जाए अर्थाद देल्टा T बराबर शुर्ने और डेल्टा P बराबर भी शुर्ने तो यदि देल्टा T और डेल्टा P शुर्ने होगा तो यहाँ पर V डेल्टा P भी शुर्ने हो जाएगा और S डेल्टा t भी शुर्ण्य हो जाएगा यहाँ पर जो मान हमें प्राप्त होता है delta g बराबर delta u plus p delta v minus t delta s तो चू कि enthalpy परिवर्थान का सूत्र है delta h बराबर delta u plus p delta v तो delta u plus p delta v के स्थान पर हम लिख सकते हैं delta h तो डेल्टा जी बराबर होगा डेल्टा ह माइनस T डेल्टा S तो डेल्टा जी बराबर डेल्टा ह माइनस T डेल्टा S को हम जानते हैं Gibbs-Helmhold समिकरण के रूपने तो यहाँ पर जो मुक्तूर्जा परिवर्तन है वह एन्ठेल्पी परिवर्तन एवं एन्ट्रोपी परिवर्तन दोनों से ही संबंदित है और सभी को मिलाते हुए उन्होंने स्वता प्रवर्तिता को समझाने का प्रयास किया Gibbs-Helmhold समिकरण की सहयता से Gibbs Helmholtz समिकरण की सहायता से स्वता प्रवर्तिता के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती है कि कोई भी प्रक्रम स्वता होगा या नहीं होगा तो डेल्टा जी का मान जब शून्य होता है तो अभी क्रिया साम्य आवस्था में होगी डेल्टा जी यदि निगेटिव है तो अभी क्रिया स्वता होगी डेल्टा जी यदि पॉजिटिव है तो अभी क्रिया आस्वता होगी वैसे ही जैसे हमने entropy परिवर्तन में देखा था कि यदि delta S positive है तो अभिकरिया स्वताप्रवर्तित होगी delta S negative है तो अभिकरिया अस्वता होती है और delta S 0 है तो अभिकरिया साम्यावस्था में होती है तो स्वताप्रवर्तिता से संबंद दिखाने के लिए इन्होंने Gibbs Helmhole समिकरन को लिया और इस आधार पर entropy परिवर्तन इन सब की सहता से हम delta G की value को calculate कर सकते हैं गिप्स मुक्त उर्जा एवं स्वताप्रवर्तिता का क्या संबंध है इसको समझाने के लिए भी हम एक छोटा सा derivation समझेंगे यदि तंत्र से परिवेश की तरफ उश्मा दी जाती है तो किस प्रकार परिवर्तन होता है तंत्र से परिवेश की तरफ यदि उश्मा जा रही है मतलब परिवेश उश्मा ग्रहन करता है और तंत्र से उश्मा जा रही है तो तंत्र की उश्मा में कमी आती है तो यहाँ पर हम देखेंगे कुल एंट्रोपी परिवर्तन कितना है तो एंट्रोपी परिवर्तन हमने जाना कि पूरे ब्रह्मान का जो एंट्रोपी परिवर्तन होता है वह तंत्र की एंट्रोपी परिवर्तन और परिवेश की एंट्रोपी परिवर्तन के योग के बराबर हो तो यहाँ पर परिवेश से Q उश्मा तंत्र को दिया जा रहा है। जब परिवेश से Q उश्मा तंत्र को दी जाती है T temperature पर तो यहाँ पर delta S surrounding बराबर या delta S परिवेश भी लिख सकते हैं बराबर minus Q upon T होता है। चूकि यहाँ पर Q enthalpy को दर्शाता है तो हम enthalpy परिवर्तन के रूप में भी इसे लिख सकते हैं तो अब इसे हम इस तरह से form कर सकते हैं कि minus delta H upon T क्योंकि इस्थिरदाब पर तंत्र को दी जाने वाली जो उश्मा होती है QP वह enthalpy परिवर्तन के बराबर होती है अर्था delta H के बराब सकते हैं तो पूरे ब्रह्मान की जो कूल एंट्रोपी होती है delta S कूल बराबर delta S तंत्र चूकि यहाँ पर परिवेश से Q उश्मा तंत्र को दी जा रही है तो minus delta H upon T अब इस पूरे समिकरण में हम T से गुणा कर देंगे तो T delta S कूल बराबर T delta S तंत्र minus delta H क्योंकि T से जब हम गुड़ा करते हैं तो minus delta H बटा T है इंटू T करने पर T T कैंसल होगा तो बचेगा minus delta H तो अब जब हम पक्षांतर करेंगे तो पक्षांतर करने पर यह जो minus delta H है वो इस तरफ आएगा तो delta H minus T delta S is equal to यहाँ minus T delta S हो जाएगा दूसरी तरफ चला जाएगा तो delta H minus T delta S equal to होता है delta G Gibbs Helmholt समिकरन जो हमने अभी देखा तो Gibbs Helmholt समिकरन में delta G बराबर delta H minus T delta S है तो delta H minus T delta S के स्थान पर लिखा जा सकता है delta G तो delta G बराबर हो गया minus T delta S तो यहाँ पर जो मुक्तूर्जा परिवर्तन है तो मुक्तूर्जा परिवर्तन का जो मान आ रहा है वहाँ पे minus में आ रहा है यानि यह अभीक्रिया स्वतह प्रवर्तिता को दर्शाता है तो जो मुकथूर्जा परीवर्तन का मान है ΔELTA G बड़ाबर माइनस T ΔELTA S तो यह स्वता प्रवर्तिता से सμबंधित है जब हम इसको साइन क्या धार पर जब हम एंट्रॉपी एवं मुक तूर्जा के मानों को यदि हम धनात्मक और अनात्मक चिन क्या धार पर समझेंगे और स्वताप्रिवर्तिता से से रिलेट करेंगे इस सुत्र को तो आसानी से आप समझ सकते हैं जैसे आप देखिए यदि डेल्टा एस का मान धनात्मक है तो अभिक्रिया स्वताप्रवर्तित होगी क्योंकि डेल् अगर निगेटिव है तो अभिक्रिया स्वता प्रवर्तित होगी यदि डेल्टा एस का मान शुन्य है तो ये पूरा वैल्यू जो है वो शुन्य हो जाएगा तो डेल्टा जी भी सुन्य होगा और डेल्टा जी भी सुन्य है तो अभिक्रिया साम्यावस्था में होगी और का मान यदी रनात्मक है तो यहां पर डेल्टा जी का मान आटोमेटिकली धनात्मक होगा तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि डेल्टा जी का मान यदी रनात्मक है तो अभिक्रिया स्वतह प्रवर्तित होती है और डेल्टा एस का मान यदी धनात्मक है तो अभिक्रिया स्वतह प्रवर्तित होती है, अब हम मुक्तूर्जा परिवर्तन की भौतिक सार्थक्ता को समझते हैं, तो उश्मा गतिकी के प्रथम नियम से इसे प्रारउट्स करेंगे, तो उश्मा गतिकी के प्रथम नियम का जो गडितीय रूप है, वो है Q बराबर delta U plus W, यहाँ पर जो W कार्य ह यह दो प्रकार से हो सकता है इसका अर्थ है कि प्रसार कारे और अप्रसार कारे यहने कुछ कारे प्रसार के लिए होगा और कुछ कारे अप्रसार के लिए होगा तो जो अप्रसार कारे होता है तो अप्रसार कारे को उपयोगी कारे में यहाँ परिनत किया जा सकता है तो Q बराबर delta U प्लस W प्रसार कारिय प्लस W अप्रसार कारिय तो जो W अप्रसार कारिय है उससे हम जैसा है वैसे ही लिखेंगे जो यहाँ प्रसार कारिय है तो जो हमने दावायतन कारिय में पढ़ा था W is equal to minus P delta V के फॉर्म में तो चुकि यहाँ पर तंत्र पर कारिय हो रहा है तो W की जगा पर हम लिख सकते हैं W प्रसार कारी की जगा पर हम लिख सकते हैं P डेल्टा वी तो Q बराबर होगा डेल्टा यू प्लस P डेल्टा वी प्लस W अप्रसार कारी तो डेल्टा यू प्लस P डेल्टा वी चुकि दर्शाता है एंथेल्पी परिवर्तन को यहने डेल H बराबर डेल्टा U प्लस P डेल्टा V तो डेल्टा U प्लस P डेल्टा V के स्थान पर हम लिख सकते हैं डेल्टा H अब जो हमारे पस स्थिति आती है Q बराबर डेल्टा H प्लस W और प्रसार कारिय। अब जो की यहाँ पर entropy परिवर्तन को भी लिया जाएगा उश्मा गतिकी के द्वितिनियम के आधार पर हमने entropy को पढ़ा तो तंत्र में जो entropy परिवर्तन होता है वो T temperature पर तंत्र को दी जाने वाली उश्मा के बराबर है तो Q upon T तो delta S बराबर होता है Q upon T तो यहाँ पर यदि delta S calculate करते हैं तो Q upon T लिखते हैं और T delta S बराबर हम Q लिख सकते हैं तो जो Q का मान है वो हम इस समीकरन में रखेंगे तो Q का मान रखने पर होता है T delta S बराबर delta H प्लस W अप्रसार कारिये तो चुकि delta H minus T delta S यदि हम करेंगे तो हमें मुक तूर्जा परिवर्तन ग्यात हो जाएगा और यहां चुकि W अप्रसार कारिये positive sign लिए हुए है तो हम इसे पक्षांतर कर दिये तो यह minus sign हो गया और delta H इ यह भी हो जाएगा minus form में तो delta H minus T delta S delta G बराबर delta H minus T delta S है तो delta H minus T delta S के जगह पर हम लिख सकते हैं delta G तो delta G बराबर होगा minus W अप्रसार कारिये यदि हम minus sign को delta G की तरफ लगा दे तो हो जाएगा minus delta G equal to W अप्रसार कारिये तो हम यह कह सकते हैं कि जो मुक्तूर्जा परिवर्तन में कमी है वह अप्रसार कारे के माप के बराबर हैं तो हम इससे इस तरह से statement दे सकते हैं कि किसी भी प्रक्रम में तंत्र की मुक्तूर्जा में जो कमी है उस तंत्र द्वारा किये गए अप्रसार कारे की माप होती है य तो जो अप्रसार कारिय है वह तंत्र की मुक्तुर्जा परिवर्तन में कमी के बराबर होती है गिप्स हेल्म होल समिकरण में डेल्टा जी की वेल्यू किस प्रकार निगेटिव हो सकती है या वह स्वता प्रवातिता से कैसे समबंदित है इसे हम चलिए जानते हैं तो इसके अलग-अलग परिस्थितियों को हम जानेंगे कि यदि पहली परिस्थिती जिसमें यदि Δेल्टा H और T Δेल्टा S दोनों ही रिनात्मक हैं तो कौन-कौन से ऐसी परिस्थिती होगी जब Δेल्टा G का मान निगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा या शुन्य होगा तो delta H का मान T delta S से अधिक होना चाहिए ये सारी जो परिस्थितियां हैं हम इसे Gibbs Helmholt समीकरण के परिप्रेक्ष में देखेंगे तो delta H is greater than T delta S तो ऐसी स्थिति में delta G का दैव निगेटिव होगा दूसरा है कि यदि delta H less than T delta S तो यहां पर delta G की value positive आएगी ये सारा जो हम देख रहे हैं ये ऐसी स्थिति के लिए है जहां पर delta H और T delta S है ये दोनों मान धनात्मक होगा तो किस परिस्थिति में किस मान के अधिक या कम होने पर delta G की value प्रभावित होती है या स्वतर प्रवर्तिता प्रभावित होती है ये हम देख रहे हैं तो यदि delta H का मान T delta S के बराबर होता है तो delta G का मान शुन्ने होता है याने अभिकरिया साम्य अवस्था पर होती है अगला हम देखेंगे कि डेल्टा H एवं T डेल्टा S दोनों positive हो तो जब दोनों positive होगा तो कौन कौन सी परिस्थितियां स्वता प्रवर्तिता को प्रभावित करेगी पहला मान है कि यदि डेल्टा H greater than T डेल्टा S तब डेल्टा G की value positive आएगी यदि डेल्टा H less than T डेल्टा S है तो डेल्टा G की value negative आती है और यदि डेल्टा H T डेल्टा S के बराबर है तो जो डेल्टा G का मान है वो 0 होता है अर्था तभी क्रिया सामय अवस्था पर होती है हैं जो delta G की value को प्रभावित करेंगी इसी तरह से यदि delta H और T delta S का माण धनात्मक है तो कौन-कौन सी परिस्थितियां है जो delta G को प्रभावित करती हैं इसके अलावा कुछ और परिस्थितियां हैं जैसे delta H रनात्मक हो और T delta S धनात्मक हो तो यहां delta G निगेटिव ही आएगी अगली परिस्तिती है कि डेल्टा एज का मान धनात्मक है और टी डेल्टा एज का मान धनात्मक है तो डेल्टा जी का मान धनात्मक होगा तो यहाँ पर जो डेल्टा जी का मान धनात्मक है याने प्रक्रिया अस्वता है और यदि डेल्टा जी का मान रडात्मक है तो अभिक्रिया स्वत्र होगी और डेल्टा जी का मांड शुन्न है तो अभिक्रिया साम्य अवस्था में हो रही है